हेलो दोस्तों, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? जैसे कि आप जानते हैं, जैसे जैसे सर्दियां आती हैं हमारी स्किन बहुत ज़्यादा डल और ड्राई होने लगती है। लेकिन ऐसे में हमें अपने स्किन केयर को चेंज करने की ज़रूरत है और कुछ भी ऐसा शेयर नहीं करूँगी जो कि बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव हो। बिलीव मी, विश्वास कीजिएगा कि जितनी भी चीज़ें मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ ये बिल्कुल वैसा ही रिजल्ट्स देती हैं जैसे कि आपकी जो इतनी महंगी महंगी क्रीम्स भी आपको नहीं दे पाती हैं। बस थोड़े सा भरोसा रखने की ज़रूरत है और इसी तरह से चीज़ें करेंगे तो आपकी स्किन भी इसी तरह से ग्लो करेगी। तो चलिए देखते हैं करना क्या है। सबसे पहले कुछ चीज़ें शेयर कर रही हूँ जिनको आपको बिल्कुल परचेज़ करना चाहिए, आपकी स्किन के लिए, आपके हेयर के लिए, दोनों के लिए बहुत इफ़ेक्टिव होती हैं। तो सबसे पहले ये है आपके साथ शेयर कर रही हूँ कैस्ट्रल ऑयल, रे का है, इसी ब्रांड का बहुत बार मैंने यूज़ किया है, तो डेफिनेटली आप इसको अपने हेयर और स्किन के लिए यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद ये टी ट्री की बोतल है जिसमें थोड़ा सा टी ट्री ऑयल बचा हुआ है, लेकिन बहुत थोड़ा बचा हुआ है। अगर आपकी स्किन ड्राई स्किन है तो टी ट्री को यूज़ न करके आप किसी भी और एसेंशियल ऑयल को, जैसे रोज़मेरी एसेंशियल ऑयल, या फिर आप यूज़ कर सकते हैं लेवेंडर एसेंशियल ऑयल, ठीक है। तीसरा जो ऑयल है जो हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है वो है बादाम ऑयल। हर एक सीरम को ये यहाँ पे फेल करने वाला है, कोई भी इससे बेहतर आपको स्किन केयर के लिए, खासकर आपके फेस के लिए रिजल्ट्स नहीं देगा जितना कि ये बादाम ऑयल और कैस्ट्रल ऑयल देने वाला है। इन दोनों ही चीज़ों को इक्वल क्वांटिटी में आप डाल सकते हैं, ठीक है। एक ग्लास बोतल लेना अगर हो सके तो, क्योंकि ग्लास की बोतल बहुत अच्छी आ, से इनको स्टोर करके रख सकते हो और हाइजेनिक भी रहती है। इसके साथ इन दोनों को मिक्स करके अच्छे से आ, मिला लेना है ताकि ये इक्वल हो जाए। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली है तो आप दो पार्ट लेंगे बादाम ऑयल का और एक पार्ट लेंगे कैस्ट्रल ऑयल का, ठीक है। दोनों को मिक्स कर लो, बहुत से यूज़ करेंगे, बहुत कई तरीक़ों से हम इसको यूज़ करने वाले हैं। अब देखिए, सबसे पहले क्योंकि हमारी स्किन, जैसा कि मैंने बोला कि सर्दियों में हमारी स्किन थोड़ी सी डल हो जाती है और हर बार स्किन के ऊपर ना जो स्क्रब करना होता है, जो भी स्क्रब मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ वो ज़रूरी नहीं होता। कई बार होता है कि हमारी स्किन जो है बहुत अच्छी होती है, लेकिन स्क्रब की वजह से हमारी स्किन मतलब एक्स, आ, क्या बोलते हैं, बहुत ज़्यादा, यानी कि एक्स्ट्रा किसी भी चीज़ को करोगे तो उसके बेनिफिट नहीं, आपको उसके नेगेटिव रिजल्ट्स देखने को मिलते हैं। इसलिए इन सर्दियों में आपने बहुत ज़्यादा स्क्रब को यूज़ नहीं करना है और इसके लिए आप एक बार अपनी स्किन को पहले फील करना, आपको कहाँ कहाँ पे लाइक क्या बोलते हैं, black and white heads, white heads हैं। इसके बाद आप इस ऑयल से अपने पूरे फेस पे मसाज करना, बिल्कुल अच्छे से मसाज करना जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ। ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा जोर लगाना है, कई बार ऐसा होता है कि हम चीज़ें अच्छे से नहीं करते हैं और हमें उसके नेगेटिव रिजल्ट्स मिलते हैं, फिर हमें लगता है कि जो भी DIYs हैं या ये जो रेमेडीज़ हैं ये काम नहीं करती। ऐसा नहीं होता है, लेकिन प्रॉपर तरीके से और अच्छे से करना।
जितनी देर आप कर सकते हो दो से तीन मिनट तक अपने फेस को अच्छे से मसाज करना और आप देखोगे आपका फेस बहुत गर्म हो गया है। और सर्दियों में ये जो मसाज है ना और भी अच्छी लगेगी आपको, क्योंकि बहुत ज़्यादा पानी का यूज़ हम यहाँ नहीं करेंगे, ठीक है। और बहुत ज़्यादा स्टीमिंग और स्क्रबिंग जो है हम इन सर्दियों में नहीं करेंगे। और आप देखना एक अलग ही लेवल का जो डिफरेंस आपकी स्किन में आपको देखने को मिलेगा वो बहुत अच्छा रहेगा। तो जब हम स्क्रबिंग कर रहे हैं ना, स्क्रबिंग नहीं सॉरी मसाज कर रहे हैं, तो आपका फेस क्लीन होना चाहिए। क्लीन फेस पे कुछ इस तरह के जो स्टेप आपको आते हैं उस तरह की मसाज कर लो और आपकी मसल्स को भी ये रिलैक्स देता है, तो काफ़ी रिलैक्सिंग आपको फील होगा। कोशिश करें कि अगर रात के समय इसको कर सके तो और ज़्यादा अच्छा होगा। इसके बाद आपने क्या करना है, एक टिश्यू लेना है। टिश्यू की हेल्प से अपने पूरे फेस को वाइप कर लेना है। जैसे ही आप टिश्यू से अपने फेस को क्लीन करते हैं ना, आपको फील होगा कि आपकी स्किन बहुत ज़्यादा क्लीन हो चुकी है, ठीक है। इसके साथ साथ जिन लोगों के पास बादाम ऑयल नहीं है, कैस्ट्रोल ऑयल नहीं है, वो लोग प्लीज़ मैं रिक्वेस्ट कर रही हूँ आप लोग परचेज़ कर लो, कोई बड़ी बात नहीं है। बादाम ऑयल हर एक स्किन टाइप के लिए बहुत अच्छा है। तो अच्छे से वाइप करने के बाद आप फील करना, एक बार पहले देखना और फिर बाद में आपकी नोज़ पे जो भी ब्लैक हेड वाइट हेड्स है ना वो सारे निकल जाते हैं हीट की वजह से, क्योंकि जब हम मसाज कर रहे होते हो काफ़ी प्रेशर लगता है और हीट पैदा होती है, तो कैस्ट्रल ऑयल ये काम बहुत अच्छे से कर पाता है। इसके बाद आपने एक मास्क लगाना है, जो ऐसा मास्क है जिसको इसको आपको जो ऑयल आपने मसाज की थी उसको धोने की ज़रूरत नहीं है, उसी के ऊपर सिर्फ आपको वाइप करने के बाद ये जो मास्क है इसको लगाना है। ये मास्क अगेन हर एक स्किन टाइप के लिए अच्छा है और बिल्कुल माइल्ड है, लेकिन कुछ चीज़ों का ध्यान रखें कि आपने इन चीज़ों को डेली नहीं करना है, आप इसे वीकली कर सकते हैं। अगर आपकी बहुत ज़्यादा ऑयली स्किन है ना तो आप इस मास्क को वीक में दो बार भी लगा सकते हैं। हाँ, इससे आप फेस वॉश कर सकते हैं डेली, क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बोला मैं कोई भी market based face wash use नहीं करती हूँ। इसी से मैं अपने जितने भी DIY आपके साथ शेयर करती हूँ ना, उन्हीं से अपने फेस को वॉश करती हूँ और बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं, क्योंकि इसमें इसको आप डेली कर सकते हो, बिल्कुल भी आपकी स्किन पे हार्ड हाश नहीं होने वाला है, बिल्कुल माइल्ड, बिल्कुल माइल्ड है ये। इवन बच्चे भी, अगर आपके बगल में बच्चे हैं ना, उनके लिए भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो इस मास्क को बनाने के लिए हमें कुछ चीज़ें चाहिए जो हर किसी के पास अवेलेबल है हर घर में, ठीक है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे लेंगे आटा। जिस आटे से हम रोटी बनाते हैं, अगर आप उसको पिसवाते हो और बिना छाना हुआ है तो ये और भी अच्छा है आपके लिए, ठीक है। उस आटे को हमने लेना है, लगभग हाफ स्पून आपने लेनी है और हाफ स्पून ही आपने इसमें डालना है बेसन। दोनों ही चीज़ें बिल्कुल माइल्ड हैं, बिल्कुल सॉफ्ट हैं, किसी भी तरह से आपकी स्किन को नुकसान नहीं पहुंचा सकती हैं, चाहे आपकी स्किन पे कोई भी इश्यू है, आपकी स्किन का टाइप जो भी है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे जो कस्तूरी हल्दी है वो। कस्तूरी हल्दी नहीं है तो प्लीज़ आप इसको परचेज़ कर लो, काफ़ी लंबे सालों तक चलती है ये और काफ़ी रीज़नेबल प्राइस होते हैं। इसके साथ साथ आपकी स्किन के लिए वरदान है ये, वरदान, ठीक है। इसको लेने के बाद इन सारी चीज़ों को आपने जो है मिक्स मिक्स करना है दूध से या फिर दही से, ठीक है। मैं यहाँ पे दही इसमें ऐड कर रही हूँ क्योंकि मैं नहीं चाहती कि मेरे स्किन का जो मॉइस्चर है ना वो चला जाए। मैं चाहती हूँ कि थोड़ा सा सॉफ्ट स्किन रहे, काफ़ी ड्राई ड्राई फील हो रहा है, तो इसी तरह से इसको अच्छे से मिक्स करके दो से तीन मिनट आप इसको रख दो। दो से तीन मिनट रखने के बाद जैसा मैंने आपको बताया एक थिक सी लेयर लगा लो और जैसे ही आपको लगे ये बहुत ज़्यादा ड्राई आपको फील नहीं होगा, उसके बाद आपने इसको वॉश कर लेना है। इसके बाद अपने फेस को जो है वाइप करने के लिए, पोंछने के लिए एक अलग से टावल रखो। अगर टावल नहीं है तो इस तरह के कोई भी पुराना कॉटन का दुपट्टा है ना उसको रख लो। रगड़ना नहीं है, सिर्फ हल्के हल्के हाथों से आपने पानी को जो है वो हटाना है। उसके बाद आप टोनर का यूज़ कीजिए। टोनर विश्वास आपको करना ही पड़ेगा और कोई रिजल्ट है नहीं और कोई ऑप्शन हमारे पास है नहीं। बहुत अच्छे से आपकी स्किन को इतना अच्छे से, खासकर ये टोनर है ना, इतना अच्छे से सॉफ्ट और आपको बिल्कुल भी ड्राई फील नहीं होगा। ये बहुत ही हाइड्रेटिंग करता है, आपकी स्किन को हाइड्रेट करता है। इसके बाद सिर्फ दो बूंदे जो ऑयल हमने बनाया है, इस ऑयल को आपने डेली यूज़ करना है। सिर्फ दो बूंद के जितना हमने लेना है और हल्के हल्के गीले फेस पे ही जब हम टोनिंग करते हैं, हल्का हल्का गीला फेस रहता है, उसी पे हमने इसको लगा लेना है। आप चाहें तो सिर्फ इसको भी लगा के सो सकती है, इवन मॉर्निंग हो या नाइट हो, दोनों ही टाइम आप इसको कर सकते हैं। लेकिन बहुत ज़्यादा ऑयली आपको फील होता है, बाहर आपको जाना पड़ता है, तो सिर्फ आप एलोवेरा का यूज़ करें या फिर जो भी डी आई, जो भी सॉरी DIY नहीं, जो भी आप मॉइस्चर अपनी स्किन के लिए यूज़ करते हैं उसको आप यूज़ कर सकते हैं और काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। तो इस तरह से आप हल्के हल्के हाथों से इसको लगाना है। मैंने इसके बाद एलोवेरा जेल लगाया था, ठीक है। तो ज़रूर बताना आपको कैसा लगा। मुझे इसके रिजल्ट्स बहुत अच्छे मिले हैं, मैं इसको कंटिन्यू करने वाली हूँ। अगर आपको भी अच्छे लगे हैं तो वीडियो को एक लाइक तो आप कर ही सकते हैं। इसके साथ साथ अगर आप चैनल पर नए हैं तो बिना चैनल को सब्सक्राइब करिए नहीं जाना, क्योंकि आप लोगों का सपोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट होता है हमारे लिए, ठीक है। बहुत मेहनत लगती है हर एक काम को करने में, तो इसलिए थोड़ा सा सपोर्ट कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके तभी जाना। Thank you for watching.